इसके बारे में सोचा, जो अंदोलन आपने बनाया था, उसके बारे में सोचा, जो आप चाहते थे, उसको सुना, समझा और तभी ये निरने लिया गया। तेलिंगाना जब बना, तो ये स्पर्ष्ट था, कि ये प्रदेश अपना रास्ता अपने आप तेह करेगा। सब की यही इच्छा थी और आशा थी, कि एक मजबूत प्रदेश बनेगा। कि जितनी आशाएं अंदोलन में व्यक्त की गई थी, जितने बलेदान दिये गए थे, उनका आदर होता। और सब चाहते थे कि चाहे हमारी सरकार बने, चाहे किसी और की सरकार बने, लेकिन तेलंगाना एक नया प्रदेश बना है। अपने अंदोलन से उबरा है, इसमें सब किसान, दलेट, आदिवासी, जनता, युवास, सब शामिल हुए। तो हम सब चाहते थे कि कैसी भी सरकार आए, चाहे हमारी सरकार भी नहों, लेकिन तेलंगाना के लिए कुछ अच्छा करके जाएगी, और कुछ बनाएगी, और आपको विकसित बनाने के लिए दिन रात काम करेगी। लेकिन अफसोस की बात है, कि जो सपना और जो आपकी इच्छा थी, नीरू, निदलू, नियमा कालू की, वो अभी तक पूरी नहीं हुई। आज परिस्थितियां ये है कि सत्ताधारी नेताओं को ही पानी मिल रहा है, सारा फंड सत्ताधारी नेताओं को ही मिल रहा है, और सारी जो नोक्रिया हैं यहां के युवाओं को मिलने के बजाए उनके करीबियों और उनके दोस्तों को मिलती हैं यह आपका सपना नहीं था बी आरे सरकार यहां एक शासन चला रही है जिसमें आपके सपने सरकार नहीं हो पा रहे हैं उनको शायद यह लगता है कि यह प्रदेश उनकी जागीर है और वे इसके नए जागीरदार है लेकिन इसके लिए आप नहीं लड़े इसके लिए आपके बेहनों आपकी भाईयों ने बलिदान रहीं दिया इसके लिए आपका आदोलन नहीं चला आपका आदोलन इसलिए चला कि आपको अपना पूरा हक मिले कि जितने रोजगार बन रहे हैं वो यहां के युवाओं और युवतियों को मिले और इसलिए जब बियारेस की सरकार ने कहा कि वो आपको कर्ज मुक्त करना चाहती है और ये वादा दिया डाई लाग किसानों पर आज भी डेर लाग रुपे का कर्ज है डाई लाग किसानों पर एक एक किसान पर कर्ज है